राम राम दोस्तों, लीजिए मैं फिर से हाजिर हूँ एक और रेसिपी के साथ। आज मैं लेकर आई हूँ बर्गर। आप कहेंगे बर्गर में क्या खास बात है, ये क्यों बनाया आपने? पर इसमें खास बात तो है, क्योंकि इसमें मैंने फ्राई नहीं किया है, टिक्की नहीं बनाई है और खूब सारी वेजेस डाली हैं। आजकल के टाइम में, लॉकडाउन के टाइम में जब बच्चों को बाहर का खाने का कुछ नहीं मिल रहा है और ऐसी चीज़ों की क्रेविंग हो रही है, तो क्यों ना हम घर पर ही बनाकर खिला दें, जिसमें ज़्यादा ऑयल भी ना हो। हेल्दी तो नहीं कहूँगी, बर्गर है, पर थोड़ा सा हम एडजस्ट तो कर सकते हैं ना। सबसे पहले मैंने कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल डाल लिया है, एक चम्मच ऑयल डाला है, देसी घी डाला है वैसे मैंने, और इसमें मैंने राई को तड़का लिया है। एक प्याज बारीक काट कर इसमें डाल दिया है। सब्जियों को हम बहुत ज़्यादा नहीं भूनेंगे ताकि उनका क्रंच ना ख़त्म हो। प्याज को भी बस हम ज़रा सा गर्म ही करेंगे, फिर हम इसमें डाल देंगे बारीक कटी हुई शिमला मिर्च। सारे इंग्रेडिएंट्स को देखने के लिए प्लीज़ एंड तक देखें, बीच में ना छोड़ें, फिर ना कहें कि अच्छा नहीं बना है। और ये मैंने एक छोटी गाजर कद्दूकस कर ली है, वो मैंने डाल दी है। मैं आठ बर्गर के लिए सामान बना रही हूँ। मैंने तीन बड़े साइज़ के आलू बॉईल कर लिए हैं, उन्हें मैंने मैश भी कर लिया है। इन तीनों चीज़ों को हमने अच्छे से गर्म कर लिया है। अब मैं इसमें मिला रही हूँ थोड़े से मटर और थोड़े से कॉर्न। मटर और कॉर्न को मैंने अलग से बॉईल कर लिया है, वो भी मैं इसमें मिला रही हूँ। आप सब्जियाँ अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। और ये मैंने अपने बॉयल और मैश किए हुए पटैटोज़ मिक्स कर दिए हैं। आलू को थोड़ा थोड़ा सा मोटा रखें, एकदम सॉफ्ट ना कर दें, अच्छे से क्रश ना कर लें, थोड़े थोड़े से टुकड़े बीच में आने चाहिए। और ये मैंने थोड़ा सा पनीर भी मिला लिया है इसमें। पनीर को हाथ से क्रश कर लें, वो भी थोड़ा थोड़ा सा मोटा मोटा सा रह जाए। अब मैं इसमें डाल रही हूँ हल्दी, नमक अपने टेस्ट के हिसाब से, थोड़ी सी लाल मिर्च डालेंगे और थोड़ा सा इसमें मिला लेंगे गरम मसाला। आप मसाले अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लें, कुछ कम ज़्यादा करना हो वो आप कर लें, जैसा आपके बच्चे पसंद करें उसी हिसाब से सब्जियां भी एडजस्ट कर लें। इन सबको हम अब बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तीन चार मिनट लग जाएंगे इसको मिक्स होने में।
सब कुछ नमक मिर्च अच्छे से सारे मटेरियल में मिक्स कर लें। ये देखिए, सब कुछ अच्छे से मिक्स हो गया है। बहुत बढ़िया सी खुशबू वाला मटेरियल हमारा तैयार हो गया है। देखिए कितना बढ़िया सा लग रहा है। अब चाहे तो आप इसे टिक्की की शेप दे दीजिए, चाहे इसे बर्गर में स्पून से ऐसे ही रख लें, ये आपके ऊपर है। फटाफट हम तवे पर अपना बर्गर भी सेक लेते हैं। गर्मा गर्म सब्ज़ी तैयार है हमारी। हमने तवा गरम कर लिया है, बर्गर को बीच में से कट करके गरम कर लिया है, सेक लिया है अच्छे से। बाहर से नहीं सेकेंगे, नहीं तो उसकी ब्यूटी ख़राब हो जाएगी। सिर्फ अंदर वाली साइड से सेकेंगे। एक साइड पर मैं लगा रही हूँ टमाटो सॉस और एक साइड पर मैं लगा रही हूँ मेयोनीज़। ये भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लें, जो चीज़ आप लगाना चाहें वो ही लगा लें। अगर आपको ग्रीन चटनी पसंद है तो वो ज़रूर लगाएं इसमें, उसका टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। पर जिन्हें पसंद है वो ही लगाएं। अब हम इसमें लगा लेंगे ये अपना आलू वाला मटीरियल। पूरे में अच्छे से लगाइए, भर भर के लगाइए। और मैंने प्याज के स्लाइसेस बहुत पतले पतले से काटे हैं, मोटे नहीं हैं, बहुत पतले काटे हैं। ये चिप्स कटर से मैंने कट किए हैं, इन्हें भी हम लगा लेंगे। अब हम इसमें लगा लेंगे एक चीज़ स्लाइस। अब ये तो पिज़्ज़ा की सॉरी पिज़्ज़ा नहीं, बर्गर की जान है, ये लगाना तो ज़रूरी है। पर ये भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा ना लगाना चाहें तो ना लगाएं। तो लीजिए, तैयार है हमारा गर्मा गर्म burger. Thanks for watching my dear friends, thank you so much.